अब सरकारी करमचारी स्टोक मार्केट में इन्वस्मेंट नहीं कर सकते हैं जब से यह न्यूज आई है सब लोगों के एक ही सवाल है कि वो सेर मार्केट में क्या क्या ट्रंजेक्शन कर सकते हैं पहला सरकारी करमचारी डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं दूसरा सरकारी करमचारी लॉंग टर्म स्टोक्स में इन्वस्मेंट कर सकते हैं तीसरा सरकारी करमचारी मुच्वल पन में इन्वस्मेंट कर सकते हैं चोथा सरकारी कर्मचारी आप्टर रेटायर्मेंट सेर मार्केट के किसी भी तरह के ट्रंजेक्शन्स कर सकते हैं यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा थैंक यू